हाई वीवर्स जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है हाज हम आपको बताएंगे कि स्वास से भरपूर हलवाई जैसे बूंदी के लड़ू घर पर आसानी से कैसे बनाए आसान भूर्डेशिप इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बे इन में एड करेंगे एक कप यानि की 200 ग्राम चीनी और अब इसमें एड करेंगे आधा कप यानि की 100 ml पानी देखे चातनी बनाने के लिए हमने जितनी चीनी लिए उसका आधा हमने पानी लिया है अब इसे लगाता चलाते हुए हाई फ्लेम पर पकाएंगे ये देखे चीनी पानी में अच्छे से घूल चुकी है इस तेश पर हम इसमें एट करेंगे एक चोथाई टीस्पून ओरेंज फूड कलर हम यहाँ पर चासनी को ज्यादा नहीं पकाएंगे हम इसे हाई फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक चीनी पानी में अच्छी तरह से घूल जाए हमने चासनी को लगाता चलाते हुए हाई फ्लेम पर सिफ दो मिनिट के लिए पकाया है अब हम इसमें एट कर देंगे एक सो पचास ग्राम बेसन की बूंदी यह रायते वाली बूंदी है जिसको हमने घर पर बनाया है चासनी में बूंदी एट करने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर एक मिनिट तक और पकाएंगे चासनी में बूंदी एट करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर एक मिनिट तक अच्छी से पका लिया है अब गेस की फ्लेम को ओफ करके इसे रूम टेंपरेचर पर सिफ पांच मिनिट के लिए ठंडा होने देंगे हमने बूंदी को रूम टेंपरेचर पर पांच मिनिट के लिए अच्छी से ठंडा कर लिया है अब हम इसमें एट कर देंगे दो टेबल स्पून गी देखे हमें इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करना सिफ पांच मीट के लिए ठंडा करेंगे और इसमें घी एट करके सेचे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें से थोड़ा सा पॉर्सन लेके इस तरह से इसका लड़ू बना लेंगे हमने आपको पहले भी बताया था कि लड़ू बनाने के लिए हमने जिस बून्दी का इस्तेमाल किया है उसको हमने घर पर बनाया है जल्द ही हम इसकी भी वीडियो अप्लोड करेंगे यह देखिए हमारा एक लड़ू बनकर तैयार है अब बाकी के सारे लड़ू भी हम इसी तरह बना लेंगे अब हमारे बनाये हुए लड़ू को अच्छा सा लुक देने के लिए हम इसे गानिश करेंगे रोश्ट कियो हुए मगज बीच से यानि की मेलन सीट से तो यहाँ पर हमारे लड़ू बनकर बिल्कुल तैयार है तो लीजिए खाने के लिए तैयार है स्वाधिश्ट बूंदी के लड़ू अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी इतने से लाइक और शेयर करें और कॉमेंट में जरूर बताएं कि ये रेसी पी आपको कैसी लगी और इसी ही आसान रेसी पीस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके डेल आइकन दबाना ना भूलें